Hello students, welcome back in BBVM online class. आज आपका test है. हमने जो link का chapter का दोहरान किया था, उसी का test करेंगे. I hope आप सब ready हैं इस test के लिए. ये test आपका 10 marks का test है. इसमें 10 question है 1-1 marks के, ओके? 10 number का test और एक-एक number का आपका प्रतेक प्रश्ण है. इसमें प्रश्ण है, निमने शब्दों के link बदल कर लिखो. तो students आपको इस बात पर धान देना है कि शब्दों के link बदलने हैं, शब्द pulling भी हो सकता है और stealing भी हो सकता है. अगर शब्द pulling है, तो आपको क्या लिखना है उसके सामने? stealing. और अगर शब्द stealing है, तो आपको उसके सामने pulling लिखना है, ओके? फर्स्ट है आपका कैमें, शिक्षक. शिक्षक किसे कहते हैं? अध्यापक को, जो आपको पढ़ाता है, शिक्षा देता है. तो आपको अध्यापक का नहीं लिखना है, यहाँ पर इसके प्रयवाचिक का नहीं लिखेंगे, आप शिक्षक का ही stealing लिखेंगे. शिक्षक शब्द जो है, वो pulling है, तो आप शिक्षक का क्या लिखेंगे इसके सामने? stealing शब्द लिखेंगे. इसी तरह दूसरा शब्द है मारा खय में लेखिका. लेखिका शब्द जो है, वो क्या है? stealing शब्द है. तो लेखिका कौन होती है, जो लिखती है, निमंद, कहानी, ये सब लिखते हैं, उसको लेखिका कहा गया है. लेखिका का आपको क्या लिखना है? pulling शब्द लिखना है यहाँ पे लिखी का stilling है तो इसकी सामने क्या लिखेंगे pulling इसी तरह दूसरा है सहपार्थी गय में क्या है सहपार्थी सहपार्थी की से कहते हैं साथ पढ़ने वाले को सहपार्थी कहते है आप सहपार्थी शब्द जो है वो है pulling शब्द आपको इसका stilling इसके सामने लिखना है इसी तरह घह में है पुत्र पुत्र का स्टिलिंग शब्द इसके सामने आप लिखेंगे ओके नेक्स्ट है हाथी हाथी आपको सबको पता है अपने आप में पुलिंग शब्द है तो हाथी का स्टिलिंग इसके सामने लिखना है आपको नेक्स्ट है चुहा चुहा भी क्या है? पुलिंग शब्द है इसके सामने क्या लिखेंगे? हाँ, चूहे का स्टिलिंग शब्द आपको यहाँ पे लिखना है इसी तरह से जै में है चीटी चीटी क्या है? स्टिलिंग है तो आपको इसका पुलिंग शब्द इसके सामने लिखना है नेक्स्ट है बाग जह में क्या है बाग बाग का आपको इसके सामने इस्तिलिंग शब्द लिखना है बाग जो है वो पुलिंग है इसके सामने आपको इसका इस्तिलिंग शब्द लिखना है इसी तरह है शेर शेर का आपको इसके सामने stilling शब्द लिखना है और next last का है आपका more, more का stilling इसके सामने आपको लिखना है आप देख रहे होंगे कि जह जो है वो नीचे नीचे है जबकि चेक के बाद में आना जी तो यह misprint हुआ है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आप लोग चेक कर लेना और students आपको यह जो test है वो किसी की भी help लिए बिना करना है यानि कि किसी की सायता के बिना आपको खुद को करना है मुझे लगता है आप सबने बहुत ही अच्छे से learn किया है और यह बहुत easy test है आप आराम से कर पाएंगे अगर आपने learn किया है तो और यह test हम इसलिए रहे हैं revision क्योंकि आपकी exam होने वाले है अगले महिने में exam होंगे तो आपके यह सारे के सारे questions काम आएंगे तो आपको यह test अच्छे से देने है learn करके अभी तो आप सोचेंगे कि हम घर पे हैं देख के कर लेते हैं या किसी की help ले लेते हैं लेकिन बाद में जब exam होंगे तो वहाँ पे आपकी कोई help नहीं करेगा इसलिए यह अच्छा होगा कि आप खुद learn करते रहें याद करते रहें और अपने test इमानदरी से देते रहें ओके थैंक यू